आई प्रेंड्स वेल्कम एक वाव यूकूप चैनल येंग मिन्या फिसने सेंटर नमस्कार सास्रिकार आदाव एंड साथ में जार्खनी जोहार आयम वोतर महत्व आज हम बात कर रहें आखों की समयस्याओं को लेके इन दिनों जहां जालतर लोग का वक्त मुवाइल टेलिविजर या कम्पूटर केस्टी पर बितता है इसे में लोगों की आखे कंड़ी की तुल्ना में आज कर जल्दी कमजोर हो रहे हैं वड़े हो या छोटे हर किसीं ये स समय से आज कर दिखाई दे रही है इन परिष्थित्तियों में बहुत जरूरी है कि अपने दिन चरिया में आप कम से कम दस्माटी सही लेकिन आखों के सामिल करें जिससे आप अपने आखों को स्वस्थता हेल्दी बनाएं रख सकते हैं तो इंजोई इस वीडियो लेट्स में सबसे पढ़ olması लिकिंगे दूनों आखों को इस तरह ब्लिंग करना है ङसे करने से हमारे आखों के मशल्स करेंड होते हैं जिससे भा देभी अधे ही रहो जाना उस तरह समय स्हां का आसाने से चुट करा पा सकते हैं और तो और अजी हमारे आखों में चस्प में लगे हैं तू अभी धिरे-धिरे चुट जाएगी एक्सरसाइज इन होने के बाद हम दूनों फिंगर से आखों को इस तरह हलके हाथों से मालिस करेंगे नेस्ट आय रोटेशन पहले हमें लेप या फिर राइट कोर्नर को आई बोल को ले जाना है राइट आइस कोर्नर देन लेफ्ट आइस कोर्नर की ओर फिर कुछ सेकंड फोल्ड करना है लाइक दिस इस तरह हमें 20 से 30 सेकंड कर सकते हैं इससे हमारे आखों की समझ से धिरे-धिर से कम हो जाएगी एक्ससाइज इन दोने के बाद तीन से चार बार इस तरह मालिस करेंगे ऐसे करने से अंतसरा अवी तरव के सर्कुलेशन में सुधार आती है नेक्स्ट आय रोटेशन इसमें आई बोल को हम उपर की ले जाएंगे फिर दिरे-दिरे निचे की ओर ले जाए जब हम उपर की और आईबोल को ले जाते हैं तो 2-3 सेकंड होल करना है फिर दिरे-दिरे निचे की ओर ले जाना है और निचे की ओर भी 2-3 सेकंड होल करेंगे यादर कि आप इसको भी 20-30 सेकंड तक कफों कीजिएगा आँखों की समस्यां को दूर करने के लिए आप ज्या आजर हरी पतिदार सब्जी इतियादी एक्सराइज इन डोने के बाद फिर दुनों फिंगर से लाइक इस इस तरह हलकी आतों से दुन आखों को मालिस करना है नेक्स्ट आयरोटेशन एक्सराइज बोथ आइस को टाउन एंड राउन क्लोक्वाइज और एंटी सब्सक्राइब करना पड़ेगा आइस का क्यार करना बहुत ही जरूरी है तभी हमारे आंके स्वस्थ तता हेल्दी बने रहा सकते हैं एवरी एक्सराइज इन डोने के बाद दोनों फिंगर से आखों को मालिस करना है नेक्स्ट एक्सराइज दोनों हाथों में से किसी एक खांत को आगे क्योर लाएंगे और थम टेप को कंटिन्यू विदावट आई बिलिंकिंग देखना है इसा करने से आपके आखों में आखे साफ होती है आप इस एक्सराइज को एक से डेव मिनट तक कंटिन्यू करना है इसा करने से डेफिनेटली आपके आखों में आशु आएगी अपनी आखों को और तेई तता चमक बनाए रखने के लिए आप से शासन भी कर सकते हैं इसका लिंक में ने आई बटन पर दे रखा है एक्सराइज इन वनिक बाद रब यूर हैंड्स देन दुना हाथों को इस तरह रखना है हलके आथों से ज्यादा प्रेश नहीं करना है फिलाल के लिए वीडियो में इतना ही आई होब कि आपको वीडियो अच्छा लगाओगा दोस्तो आप मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लिजे क्योंकि आपके सस्क्राइब करने से हमें इस तरह की वीडियो बनाने मोटैविशन मिलती है हाईक्यू जहिर